वर्ट अब गाइस वे आफ सब लोग आई हो आप सब लोग ठीक हो जैसे कि मैंने आज आपको क्या बला था सुबह एक वीडियो ड़ाली थी मैंने कि मार्केट अगर इस इस लेवल को ब्रेक करेगी तो हमने क्या करना है हमने उसकी साफ से चलना है मैंने एक लेवल बहुत बड़ा दिया था आपको 21,760 वाला अगर आपने सुबह की वीडियो देखी होगी तो तो मार्केट ने मूव कहां से किया है देखो ना मार्केट ने वहीं सही हमें अपसाइड का मूव दिया कहां तक 21,817 पर ठीक है ओके लेकिन अगर आपने एक चीज़ और नोटिस कियोंगी मार्केट गिरी भी वहीं सही है तो इसका मतलब यह है कि में लेवल कुछ तो वैल्यू दिखा रहे है ना तो मैंने आपको बोला था अगर आपने किया होगा मेरे हिसाब से चले होगे तो भाई ठीक है प्रो लेवल ब्रेक हो जाता है ना 21,675 वाला तो हम डाउन साइड का ही जाएंगे कहां तक जाएंगे 21,600 अगर ब्रेक हो जाता है तो फिर मार्केट और नीचे जाएगी कहां तक जाएगी यह देख लो थोड़ी सी और नीचे जाएगी ठीक है लेकिन अगर यहां से पूल बैक ब्रेक होता है तो फिर वह बाई 21,675 लेवल हो गया और 21,758 मलगे ब्रेक होता है तो हमने डाउन साइड का ही सोचना है ओके तो कि यहां पर मार्केट ने काफी टाइम दिया है तो इसलिए हमने यह लेवल बहुत इंपोर्ट है और 21,600 वाला अगर लेवल ब्रेक होता है त लेवल उतना ही पॉंटेट है अगर इसके बीच उपर की तरफ मार्केट ओपन होती है सिंपल आए बाई 21,760 वाला अगर लेवल ब्रेक हो कल इसके उपर मार्केट जाती है तो हमने क्या करना है डाउन साइड का सोचना है हमने अभी अपसाइड का नहीं सोचना है ठीक है तो यह चीज है तो थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया मेरे लेवल से देख लो आप 21,817 हमने उस हिसाब से ही मूव करना है लेवल के हिसाब से ही मूव करना है अगर बीच बीच में मार्केट रहती है तो हमने कुछ नहीं करना है टाइम पास है मार्केट ठीक है ओके तो 21 12,675 वाला लेवल अगर कल ब्रेक होता है डिरेक्ट तो हमने क्या जाना है नीचे की तरफ ओके गाइस